हेलो फ्रेंड्स, मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे बहुत ही tasty, crispy, healthy bread pakora. हम palak ki Chatni के साथ हम इसको बनाएँगे, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ, आता है। जैसे कि बच्चे पालक खाते नहीं हैं तो मैं बहुत बार ऐसे ही bread pakora बना के देती हूँ। पालक की मैं चटनी बना लेती हूँ, जो हम ब्रेड के अंदर उसको स्प्रेड कर देते हैं चटनी को, ऊपर से इमली की चटनी डाल देते हैं, बच्चों को पता भी नहीं चलता और पालक बच्चों के अंदर चली जाती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने दो बॉयल आलू लिए हैं। उसके बाद एक छोटा सा प्याज था, उसको ब्रिक कटिंग कर लिया है। साथ में हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। इस समय आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हो। मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने हरी मिर्च को स्किप कर दिया है। इसलिए इसमें अब मैंने डाला है chat masala. टेस्ट के हिसाब से स्पाइसेस डालें। थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, थोड़ी सी चिली पाउडर, थोड़ा सा jeera डाल देंगे इसमें। इन सभी चीज़ों को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। इधर मैंने थोड़ा सा बेसन लिया है। बेसन में हम थोड़े से स्पाइसेस ऐड कर देंगे। सबसे पहले हमने इसमें नमक डाल दिया है, थोड़ी सी Red Chilli powder डाल दी है, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल दिया है, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाला है। हल्दी भी बहुत हेल्दी होती है, तो थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया है। इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे, थोड़ा jeera डाल के मिक्स करके अब हम इसको थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे। पहले हम इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। देखिए कितना healthy bread pakora बनेगा ये। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको बैटर को रेडी कर लेंगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। जो हमारा बैटर है बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत रनिंग भी नहीं होना चाहिए। तो अच्छे से हम इसको तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमारा जो बैटर है बिल्कुल रेडी है। ये देखिए। तो अब हम चलते हैं, हमने ब्रेड पीस लिया है, हमने सैंडविच ब्रेड ली है जो थोड़ी बड़े साइज़ की होती है। आप थोड़ी छोटी ब्रेड भी ले सकते हो। तो मैंने इस पे जो मैंने palak ki Chatni बनाई थी वो डाली है। अगर आपने palak ki Chatni की रेसिपी आपको चाहिए तो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर कहें, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर कर दूँगी। तो देखिए इसको अच्छे से हम हम पीस पे अच्छे से लगा देंगे।
देखिए, ये एक बहुत ही बढ़िया तरीका है बच्चों को पालक खिलाने का। तो अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी इमली की चटनी बनाई है मैंने, ताकि बच्चों को थोड़ा सा पता ना चले कि कि हमने इसमें palak ki Chatni को ऐड किया है। इमली की चटनी लगाने से इसका फ्लेवर बिल्कुल चेंज हो जाएगा, चटपटा सा बन जाएगा। तो देखिए, इमली की चटनी हमने चारों तरफ लगा दी है अच्छे से। अब हमने जो आलू का बैटर रेडी किया था, अब हम अच्छे से हम पूरी ब्रेड पे स्प्रेड कर देंगे। और बच्चे इसको बहुत ही चाव से खाएंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा कि हमने उस, उनको पालक खिला दी है। इसका जो दूसरा पीस है, आप उसकी एक साइड पे टमाटो चटनी भी लगा सकते हो, लेकिन मैं कुछ नहीं लगा रही। इसको अब दूसरा पीस रख के इसको प्रेस कर देंगे। तो अब हम इसको सेंटर में से कट कर लेंगे, क्योंकि ये पीस बड़ा है। तो इसके अब हम चार पीस बनाएंगे। आप ये बच्चों को तैयार करके टिफ़िन में भी दे सकते हो। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही हेल्दी बेसन का सैंडविच ये बनता है। ये देखिए, हमने कटिंग कर लिया है। देखिए, अच्छे से स्टफिंग है। तो चलिए, एक तरफ हमने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल हमारा गरम हो चुका है। तो देखिए, अब हम ब्रेड पीस लेंगे। चारों तरफ से हम जो कोने हैं उनको हम लॉक कर देंगे बेसन में डिप करके। अच्छे से डिप करेंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे। एक बार palak ki Chatni के साथ आप इसको ट्राई करके देखें, ये बहुत ही बढ़िया सैंडविच बनता है। ऐसे ही हम दूसरे को भी ऐसे ही लॉक करेंगे और बेसन में अच्छे से डिप करके इसको अब हम अच्छे से क्रिस्प होने तक हम इसको पका लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्रिस्प होने तक हम इसको अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए, हमारा जो bread pakora है अच्छे से क्रिस्प हो चुका है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है हमारा healthy bread pakora. ऐसे ही हम बाकी पीसेस को भी ऐसे ही कर लेंगे। क्रिस्प होने तक दूसरे पीसेस को भी हम ऐसे ही पका लेंगे। तो देखिए हमारे जो चारों पीस हैं बनके बिल्कुल रेडी हैं।
तो चलिए अब हम इनको सर्व कर देते हैं। देखिए कितने Crispy लग रहे हैं, आ रहा है ना मुंह में पानी। तो आप इसको गरम गरम चाय के साथ सर्व करें। तो उम्मीद है आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। मैंने इसको इमली की चटनी और साथ में palak ki Chatni के साथ मैंने इसको सर्व किया है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.